Welcome friends आज हम फन and learn का न्यू एपिसोड में एक नया चीज़ सीखेंगे जो हर यूट्यूबर का बहुत काम आता है। तो जैसे आपने थंबनेल में देखा है, आज हम सीखेंगे moving lines vertically and horizontally कैसे लाइंस मूव करते हैं न्यूज़ स्टूडियो की तरह। तो स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिए, स्किप मत कीजिए। फर्स्ट अपने मोबाइल से Kinemaster ऐप open कर लीजिए। Kinemaster ऐप आपको YouTube आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा और इसका फुल वर्जन चाहिए तो कमेंट कीजिए। तो वहाँ से आप मीडिया से एक background को सिलेक्ट कर लीजिए, फिर background को थोड़ा स्ट्रेच कर लीजिए। अभी टेक्स्ट इंसर्ट कीजिए, कुछ भी लिखिए, जो लाइन आपको मूव कराना है वह ऐसा कुछ टाइप कीजिए। तो मैं लिखता हूँ welcome to my channel, I will help you. Okay, तो ये मैंने लिखकर अंदर ले आया। अभी इस लाइन को मुझे कहाँ से मूव कराना है, कहाँ तक और कैसे मूव कराना है, मैं स्टेप बाय स्टेप दिखा रहा हूँ। लाइन को ले आने के बाद आप लाइन को क्लियरली देखने के लिए इसका background इनेबल कर दीजिए। ये लीजिए, मैंने background इनेबल कर दिया। अब लाइन को क्लियरली दिखाई दे रहा है। इस लाइन को खींच के राइट साइड की तरफ लेकर एकदम अंदर की तरफ लेकर जाइए। अभी लेफ्ट में देखिए की का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, वहाँ पे क्लिक करें। फिर वो जो लाइन है उसका जो Layer है वो Layer का लास्ट पोजीशन में आइए। फिर लाइन को खींच के लेफ्ट की तरफ लेके जाइए, एकदम पूरा लेफ्ट की तरफ, अंदर की तरफ लेकर जाइए जहाँ तक आप मूव कराना चाहते हैं। फिर राइट में देखिए animation, वहाँ पे ओ, ओ में माइनस का साइन आ गया, आप टिक पे क्लिक करें। करने के बाद आप play करके देखें। देखिए अब लाइन मेरा मूव हो रहा है। अगर लाइन थोड़ा ज़ोर से मूव होता है तो लाइन का जो Layer है उसे स्ट्रेच स्ट्रेच करें। उसे स्ट्रेच करने से क्या होगा कि आपकी टाइमिंग में चेंज आएगा। देखिए फिर से play करें। देखिए अभी लाइन स्लोली मूविंग हो रहा है। तो ऐसे करके आप किसी भी लाइन को मूव करा सकते हैं, जैसे कि न्यूज़ चैनल में होता है। या अपना YouTube चैनल में आप करवा सकते हैं। आप लाइन का कलर, background का कलर एंड जो राइटिंग्स है उसका भी कलर चेंज कर सकते हैं, उसका साइज चेंज कर सकते हैं। आप अपने अपने चॉइस के मुताबिक वो कर सकते हैं।
अभी मैं आपको दूसरा और एक लाइन लिखे दिखाता हूँ, आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें, स्किप मत करें तो समझ में नहीं आएगा। अभी देखिए मैंने जो लाइन पहले से लिखा हुआ था वो रह गया, उसके साथ साथ दूसरा एक लाइन लिख रहा हूँ। N O W now Y O U H A V E have learned, now you have learned. तो आप लोग अभी सीख गए हैं, तो थोड़ा प्रैक्टिस करना पड़ेगा टू मेक स्क्रॉलिंग लाइंस। चलिए ओके करते हैं। अभी ये जो दूसरा लाइन आया है उस लाइन को मैं इस लाइन की पीछे लगा देता हूँ, एकदम पीछे, जहाँ से इस लाइन को आना है। मैं चाहूँगा कि मेरा पहला वाला लाइन जो है वो जब अंदर जाएगा दूसरा वाला लाइन बाहर आएगा, ऐसे करना है। तो सेटअप भी वैसा ही करना है। देखिए तो मैंने क्या किया, उस लाइन को लगा दिया पहले की तरह। अभी टाइम ठीक करना है तो मैंने सेकंड का सेकंड लाइन का लाइन का जो Layer है उससे स्ट्रेच किया। अभी background चेंज करूँगा, background एनेबल कर दिया और कलर भी चेंज कर दिया। चलिए अभी play करके दिखाता हूँ। ठीक है दोस्तों, देखिए ये हो गया play. अभी देखिए पहला वाला लाइन आया, फिर दूसरा उसके पीछे पीछे, ऐसे करके तीसरा लाइन, चौथा लाइन, आप कितनी भी लाइन चाहिए आप इंटर कर सकते हैं, एक के बाद एक जाएगा। जैसे कि न्यूज़ जाते हैं, ब्रेकिंग न्यूज़ जैसे जाते हैं, ठीक वैसे ही ये हो गया। अभी हम सिखाएंगे लाइन नीचे से ऊपर या ऊपर से नीचे कैसे आते जाते हैं, वो स्टेप बाय स्टेप सिखाएंगे। वो भी बहुत सिंपल है, आप ध्यान से फॉलो करें और अच्छी तरह से समझें तो आप एक दिन में सीख जाएंगे। तो मैं जो background है उसे थोड़ा और स्ट्रेच कर लेता हूँ। अभी मैं कुछ लिखूँगा। आपको जो लाइन है वो नीचे से ऊपर की तरफ या ऊपर से नीचे की तरफ लाने के लिए किस तरह से लिखना है वो देख लीजिए। आप आपको लिखना है ऐसे, देखिए एक वर्ड लिखना है, फिर नीचे चला जाना है, फिर एक वर्ड लिखना है, फिर नीचे जाना है, ऐसे करके आपको जितने भी लिखना है, जितने भी वर्ड्स वो लिख लिख लीजिए। तो मैंने यहाँ चार पांच वर्ड लिख लिया। अभी मैं ये वर्ड्स को अंदर लेके जाऊंगा। ओके, चलिए देखिए मैंने कितने सारे वर्ड लिखकर अंदर लाए। उसे साइज को थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। अभी मैं इस वर्ड्स को नीचे से ऊपर तक लेके जाऊंगा मूविंग करके। तो मैंने पूरा पहले नीचे लेके आया, फिर लेफ्ट में जो की का साइन है उसे क्लिक किया, फिर animation आप देखें मैं उस सिलेक्टेड वर्ड्स को मैं ऊपर की तरफ खींच के ले जाता हूँ, एकदम ऊपर की तरफ। ठीक है, अभी अभी ऊपर की तरफ लेके चला गया तो नहीं होगा। क्यों नहीं होगा बताता हूँ। देखिए जो Layer है, Layer मैंने चेंज नहीं किया, जो वर्ड्स अभी एंटर किया उसका Layer को चेंज करना पड़ेगा, लेयर्स का लास्ट पोजीशन में आना पड़ेगा आपको। तो मैं फिर से करके दिखाता हूँ आपको। देखिए, हाँ, तो लेयर्स मैंने सेलेक्ट किया और देखिए यहाँ थोड़ा गड़बड़ हो गया क्योंकि जो वर्ड्स है वो एकदम नीचे चला गया, फिर से मैं उसे सेलेक्ट कर नहीं पा रहा हूँ, तो फिर से लिखना पड़ेगा। ऐसी गलती जो पहले करते हैं हर किसी से होता है, तो ये गलती से भी आपको कुछ सीख मिलेगा। जब भी कुछ आप एंटर करेंगे, लिखेंगे और उसे एकदम स्क्रीन के एकदम अंदर नहीं लेके जाना है, एकदम पूरा अंदर चला गया तो फिर आप बाहर नहीं निकल पाओगे। तो ध्यान रखना है कि पूरा अंदर ना जाए, थोड़ा सा बाहर निकलने रहे ताकि आप उसे खींच के बाहर निकल सको। एकदम पूरा अंदर चला गया तो बाहर नहीं निकल पाओगे, फिर से लिखना पड़ेगा जैसे कि मैं लिख रहा हूँ। तो फिर से मैंने वही सारे वर्ड्स लिख लिए और उसे एंटर करके अंदर ले जाऊंगा अभी। चलो आ गए फिर से, और देखिए थोड़ा बाहर की तरफ निकाल निकला होना चाहिए, मैंने रख दिया। अभी इसका Layer का लास्ट पोजीशन में आया, अभी उसे मूव करके ऊपर की तरफ लेके जा रहा हूँ। देखिए अभी राइट साइड में ओ माइनस आ गया, फिर animation के टिक में क्लिक कर देता हूँ, फिर मैं play करके दिखाता हूँ। देखिए अभी इसका background चेंज कर लेता हूँ। Background चेंज करने से ये ये अच्छा नहीं दिखता, बिना background के शायद ज़्यादा अच्छा लगेगा।
तो आप चाहे तो background चेंज कर सकते हैं या भी रख सकते हैं। मैं background इसका चेंज नहीं करता हूँ। जो नीचे वाला लाइन था, जो नीचे से मूव हो रहा था लेफ्ट टू राइट, उसका background चेंज करने से अच्छा लग रहा था, लेकिन इसका background चेंज करने से अच्छा नहीं लग रहा है, तो background मैं चेंज नहीं करता हूँ। अभी लाइन को स्ट्रेच कर लेता हूँ स्लोली मूविंग के लिए। अभी क्लिक करके play करता हूँ। देखिए देखिए वो सारे वर्ड्स एक के बाद एक नीचे से ऊपर की तरफ जा रहे हैं। बहुत बढ़िया। ऐसे करके आप बहुत सारे कुछ लिख के, जो सिनेमा की एंड होता है ना, सिनेमा की एंड में जैसे जाता है नीचे की नीचे से ऊपर की तरफ, वैसा ही हो रहा है। आप वैसे कर सकते हैं। Thank you. तो वीडियो ज़रूर आपको अच्छा लगा होगा। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और ऐसे वीडियो आपको मिलता रहेगा।